Hello everyone, naming reaction series में आज बहुत बहुत महा इंपॉर्टेंट रिएक्शन को मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ। महा important reaction that would be aldol reaction. Aldol reaction you मान लो कोई भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, जेईई नीट, हर एग्जाम में आपको aldol reaction जरूर देखने को मिलने वाली है। क्या क्या पढ़ने वाले हैं, पूरा डिटेल में पढ़ने वाले हैं, बहुत आराम से समझना। Aldol reaction या एल्डोल कंडेंसेशन कौन से कंपाउंड से रिएक्शन शो करते हैं, सबसे पहले तो वो समझना। मैं लिख रहा हूं कार्बोनिल कंपाउंड्स यानी एल्डिहाइड या ketone containing carbonyl compounds containing sp3 alpha carbon, एक एक शब्द को समझना, sp3 alpha carbon having alpha hydrogen, सबका मतलब मैं बताऊंगा, can undergo, can undergo this reaction. मतलब देखना, C double bond O carbonyl group, बगल में कोई भी एक कार्बन मैंने लगा दिया, ठीक है, यहाँ कोई भी आर ग्रुप है, कार्बोनिल के जस्ट साथ वाला कार्बन अल्फा, और उस अल्फा कार्बन पे प्रेजेंट है अल्फा हाइड्रोजन, यानी कार्बोनिल के जस्ट साथ कार्बन पे हाइड्रोजन होना चाहिए, वो कंपाउंड एल्डोल दे सकते हैं। सबसे पहले तो सोच कर देखना क्या ये कंपाउंड दे देगा। हाँ जी सर, आजू बाजू दोनों, आजू बाजू दोनों साइड अल्फा हाइड्रोजन है, अल्फा कार्बन पे हाइड्रोजन है। और सोचो, बेंजीन का ring C double bond O H, sir यहाँ तो कार्बन नहीं है अल्फा कार्बन, और ये फिनाइल कुछ ऐसे है क्या, सोचना, C double bond O H, ये अल्फा कार्बन है बट ये sp3 नहीं है, it is not sp3, तो यानी ये रिएक्शन नहीं देगा। फिर सोच कर देखना क्या ये कंपाउंड दे देंगे, हाँ जी अल्फा कार्बन है और अल्फा हाइड्रोजन भी है। आप ये पॉइंट समझ पा रहे हैं कौन कंपाउंड ये रिएक्शन देंगे और कौन नहीं देंगे। जिनके पास भी अल्फा कार्बन पे हाइड्रोजन होगा, और अल्फा कार्बन कैसा होना चाहिए, मस्ट बी sp3, वो ये रिएक्शन दे सकते हैं। अब प्रोडक्ट कैसे बनाना है, अब प्रोडक्ट कैसे बनाना है ये समझते हैं। मैं पहला एग्जांपल आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, C H three C double bond O और एच। बहुत आराम से समझना, ये कंपाउंड अल्फा कार्बन है, अल्फा हाइड्रोजन भी है। रिएजेंट क्या यूज करेंगे, अब रिएजेंट देखना, डाइल्यूट NaOH use कर सकते हैं, मैक्सिमम केसेस में आप यही रिएजेंट दिखेंगे, सिर्फ डाइल्यूट NaOH। इसके अलावा भी कुछ रिएजेंट है, dilute KOH, aqueous K2CO3 लिख सकते हैं, एक्वस Na2CO3 लिख सकते हैं, एक्वस बेरियम हाइड्रोक्साइड लिख सकते हैं। क्या प्रोडक्ट बन रहा होगा मैकेनिज्म के साथ जानना दोस्त, मैकेनिज्म के साथ सीखना। मैं इस कंपाउंड को उल्टा करके लिख रहा हूं, आप बहुत आराम से देखते चलना। सबसे पहले OH माइनस अल्फा कार्बन से H लेकर जाएगा, OH माइनस अल्फा कार्बन से H लेकर जाएगा, तो ये C double bond O, H plus गया इस कार्बन से, तो कार्बन पे क्या आएगा, माइनस आएगा, ठीक है। ये माइनस क्या रेजोनेंस कर सकता है, रेजोनेंस करके स्टेबल हो रहा है क्या देखना, रेजोनेंस करके स्टेबल हो रहा है। बनने वाले अनायन को, बनने वाले अनायन को कहते हैं इनोलेट आयन। कैसे? ऊपर minus double bond C H two, this is enolate ion. Alkene का ईन है और ओ माइनस को एच ले लो तो अल्कोहल का ओल है, इनोलेट आयन। अब देखना यहाँ पर क्या होगा, एक और मॉलिक्यूल लीजिए, उसी कंपाउंड का एक और मॉलिक्यूल लीजिए, अब अटैक करवा दीजिए। कैसे? ये बॉन्ड इधर घूमेगा तो पार्शियल माइनस, इस पे पार्शियल प्लस, ये माइनस इस कार्बन पे अटैक करेगा। देखना मैं पहले रेड वाला वाइट वाला सेगमेंट पूरा बना रहा हूँ, H C double bond O C H two. अब, अब ये ब्लैक, ये येलो पेन से बनाता हूँ ये वाला कंपाउंड, कार्बन जिसपे ऊपर आ गया माइनस, बगल में है मिथाइल और एक हाइड्रोजन, दिखा कंपाउंड। और आप इसको वाटर दे दीजिए तो आप देख पा रहे हैं ये कंपाउंड बन गया होगा C H two H C double bond O C H two C O H H और मिथाइल। और यदि सवाल में हीटिंग भी मौजूद है तो आप वाटर का रिमूवल कर दो, बगल से एच और ओ एच लेकर वाटर का रिमूवल कर दो, C H double bond C O H methyl. यानी कि अपनों ने क्या किया, यहाँ पे खाली डाइल्यूट एन ओ एच लिखा है, तो मैं ये कंपाउंड बना रहा हूँ क्या। आप एक एक स्टेप सीखते हुए चलना दोस्त। और सवाल में हीटिंग भी मौजूद है तो बगल से हाइड्रोजन और ओ एच, वाटर का आप क्या कर दीजिए, रिमूवल कर दीजिए। आपको क्या ये बेसिक स्टेप पता लगा, बेसिक स्टेप पता लगा। बनने वाले कंपाउंड को क्या नाम है देखना, कार्बोनिल के जस्ट साथ वाला अल्फा, ये बीटा, बीटा पर ओ एच ग्रुप आ रहा है, नाम है इसका बीटा हाइड्रोक्सी कार्बोनिल कंपाउंड। बनने वाले कंपाउंड को आप कह रहे हैं बीटा हाइड्रोक्सी कार्बोनिल कंपाउंड। यहाँ देखना कार्बोनिल के जस्ट साथ अल्फा और ये बीटा, सॉरी ओ एच नहीं आएगा वहाँ, वेट, यहाँ ओ एच नहीं आएगा वाटर रिमूवल करने के बाद, ठीक है, ओ एच नहीं आएगा, वाटर को तो आपने रिमूव कर ही दिया। अल्फा बीटा पे क्या पाई बॉन्ड है, यानी अनसेचुरेशन है, नाम होगा alpha beta unsaturated carbonyl compound. ये इनका कैटेगरी नेमिंग है। क्या है ये इनका कैटेगरी नेमिंग? बहुत इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म है दोस्त, बहुत आराम से समझना। आपने aldehyde लिया, कंपाउंड में ओ एच भी आया, दैट इज वाई इसको नाम जनरल नेम है एल्डोल, जनरल नेम है एल्डोल। अब क्या क्या हुआ है इत्मीनान से सुनना, मैंने क्या क्या बताया बहुत आराम से समझना। सबसे पहले ओ एच माइनस बगल के कार्बन से एच लेकर जाएगा, अनायन दूसरे मॉलिक्यूल पे, यानी इसके दो मोल लेंगे, उस पर अटैक करेगा, बॉन्ड बनाइए, वाटर से ओ माइनस को एच दे दीजिए, हीट कर दीजिए, प्रोडक्ट बना दीजिए। आई होप ये सारे स्टेप्स आपको पता लग गए होंगे, आई होप ये सारे स्टेप्स पता लग गए होंगे। कुछ एग्जाम्पल्स और करते हैं, कुछ एग्जाम्पल्स और करते हैं, बहुत आराम से देखना।
एकदम फील लेकर जाना इस टॉपिक को जब आप पढ़ रहे हैं मेरे साथ, तो इसको फील लेकर जाइए और बहुत आराम से सीखिएगा। मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ ओ एच माइनस, खाली ओ बेसिक मीडियम लिखा है। क्या ही एल्डोल करेगा? कार्बोनिल के जस्ट साथ अल्फा है, उस पर हाइड्रोजन है, जी हाँ एल्डोल करेगा। आप एक एक स्टेप पे मैकेनिज्म सीखना। सी एच थ्री सिर्फ अल्फा कार्बन से एच को चुराना है, तो देखना ये एच मैं ऐसे बना दे रहा हूँ, तो ओ एच माइनस ये एच लेकर जाएगा, तो आप ऐसा नाइन बनाएंगे क्या? सी एच पे minus C double bond O H, इसी का दूसरा मोल ले लीजिए, यानी इस रिएक्शन में दो मोल यूज हो रहे हैं। आप इसी का दो मोल लेंगे तो ऐसा कुछ लिख रहे होंगे क्या, देखना। और इसका अटैक इस मॉलिक्यूल पे करवाएंगे, बनने वाला कंपाउंड देखना कैसे। सबसे पहले तो लेफ्ट वाला पार्ट बना लीजिए सी एच, उसके साथ कुछ ऐसा है, मैं इसी कार्बन पे लिख देता हूँ, देखना सी डबल बॉन्ड ओ, मैं इधर लिखता हूँ C H three C C double bond H, इस मॉलिक्यूल पर अटैक हुआ तो ओ पे माइनस एक हाइड्रोजन, और यहाँ पर क्या है C H two C H three. अब क्या करें सर, अरे कुछ नया नहीं करना है, अरे कुछ नया नहीं करना है। ये देखना किसी को डाउट हो तो मैं सर्कल कर देता हूँ। ये वाला पार्ट मैंने लिखा है, ये रहा, ये वाला पार्ट दिखा, और अब इसको लेट से रेड से कर देता हूँ, ये रेड वाला पार्ट ये रहा, बहुत आराम से देखना, ठीक है। अब येलो से देखना मैं क्या लिख रहा हूँ, ओ माइनस को एच खिला दीजिए और सी डबल बॉन्ड ओ को थोड़ा सुंदर लिख देता हूँ ताकि देखने में अच्छा लगे, सी डबल बॉन्ड ओ, और उसके साथ वाले कार्बन पे क्या क्या है सर, उसी के साथ कार्बन पे तो एक मिथाइल भी तो है, हाँ तो मिथाइल चिपकाइए, ये ब्लू सर्कल वाला पार्ट, और अब ऑरेंज से लिख देता हूँ ये रेड सर्कल वाला part, O H H C H two C H three, ये रहा फाइनल कंपाउंड, ये रहा फाइनल कंपाउंड। देख रहे हैं, थोड़ा सा प्रैक्टिस में लाइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सीख के जाना। फिर एक एग्जांपल समझना, बहुत एग्जांपल्स करेंगे। अब ये वाले मॉलिक्यूल में एल्डोल करवाकर ओ एच माइनस के साथ, ये वाले मॉलिक्यूल में एल्डोल करवा रहा हूँ, बहुत आराम से समझना। आप प्रोडक्ट बनाने की कोशिश तो करो, आप सीख जाएंगे। सबसे पहले ओ एच माइनस बगल वाले कार्बन से एच लेगा, अल्फा कार्बन से। सर यहाँ तो दो, दो चार चार अल्फा हाइड्रोजन है, किसी एक को एच एब्स्ट्रैक्ट करवा लो। आप ये बनाने वाले डबल बॉन्ड हो, इस पे माइनस। अब क्या करें सर, इसी का दूसरा मोल ले लो, वो इस पे अटैक करेगा, बॉन्ड शिफ्ट। आप अपने लेवल पे अपने, अपने हाथों से मैकेनिज्म लिख कर देखना, आप पाएंगे कि मैकेनिज्म बहुत टफ नहीं है, आसान है। डबल बॉन्ड हो, ये बॉन्ड यहाँ से जुड़ा है, ये रिंग मैंने जोड़ दिया, और इस पे क्या क्या है वो देखना, इसी कार्बन पे जुड़ा है तो इस पे ओ माइनस लिख दूं। और अब आप इसको क्या खिला दीजिए, आप इसको वाटर से एच खिला दीजिए, ये रहा OH, दिख गया है कंपाउंड, दिख गया क्या कंपाउंड? एक एक स्टेप आप बनाकर देखना, आपको अच्छा लगेगा। क्या क्या मैं बता देता हूँ, देखना सर्कल करके दिखाता हूँ। ये वाला पार्ट तो ये रहा, ये रहा, और जो दूसरा वाला पार्ट है वो भी देखिएगा, वो ये वाला पार्ट ये रहा, ये रहा। Aldol reaction देख रहे हैं, मजेदार एग्जाम्पल से ना। आइए एक और सुंदर और बहुत बढ़िया एग्जाम्पल करते हैं, आपको अच्छा लगेगा। एक महा इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल में याद भी रखना, मेंस ने पूछा भी है। इस कंपाउंड में आप बेरियम हाइड्रोक्साइड डालकर हीट कर रहे हैं, हीट भी कर रहे हैं, वाटर का रिमूवल करिएगा। बनने वाला कंपाउंड एक बार मैं डायरेक्ट बना दे रहा हूँ, ठीक है, आप ट्राई करके देखना। बनने वाला कंपाउंड है मेसिटाइल ऑक्साइड, मेंस में आया हुआ है, जेई मेंस में। उन्होंने क्वेश्चन पूछा था कि मेसिटाइल ऑक्साइड का आईयूपीएसी नेम, मेसिटाइल ऑक्साइड का आईयूपीएसी नेम आप मुझे बताइए, ठीक है, कमेंट करना, मैं वेट कर रहा हूँ कि आपका आंसर सही है गलत, चेक कर लें जरूर, ध्यान रखना मेसिटाइल ऑक्साइड का आईयूपीएसी नेम। केस समझ गए क्या आप लोग? आइए एक दो क्वेश्चन और करते हैं, फिर आगे चलेंगे। मैं एक सवाल लिख रहा हूँ, बहुत आराम से समझना। OH माइनस, अब यहाँ देखो दो साइड्स हैं, एक एक पॉसिबिलिटी समझना। अब यहाँ पर दो साइड साइड्स हैं, अपने ही मॉलिक्यूल में पाँच या छह मेंबर की रिंग कभी बन रही हो तो such reactions are intramolecular, intramolecular aldol. अपने ही मॉलिक्यूल में रिंग बन रही है तो इंट्रामोलिकुलर एल्डोल। कितने की रिंग आपको बनानी है? पाँच या सिक्स मेंबर्ड रिंग, फाइव या सिक्स मेंबर्ड रिंग, फाइव या सिक्स मेंबर्ड रिंग है तो आप रिंग बनाएँगे और aldol reaction करवाएँगे। अब सबसे पहले ये समझना कि OH माइनस H कहाँ से एब्स्ट्रैक्ट करेगा। OH माइनस H एब्स्ट्रैक्ट वहां से करेगा जहां, कर दीजिए एक बार सोचो, एक अल्फा पोजीशन ये है और दूसरी अल्फा पोजीशन एक ये रही और एक ये रही, ये अल्फा पोजीशन है, इसके रिस्पेक्ट में ये राइट वाला अल्फा और कीटोन के रिस्पेक्ट में ये दो अल्फा है। आप एक काम करो, आप एक बार पॉसिबिलिटी सोचो, एक बार आपने यहां से एच एब्स्ट्रैक्ट करवाया, देखना कहां से, आपने इस वाली पोजीशन से एच को एब्स्ट्रैक्ट करवाया, ठीक है। आप क्या नाइन ये बनाएँगे, हम तो सीख रहे हैं तो आप पॉसिबिलिटी सोचो ना, आप अपने आप आंसर ढूंढ लेंगे। सी एच टू माइनस, अब इस सी एच टू माइनस का अटैक इस पे करवाइए और चेक करना रिंग कितने मेंबर की बनेगी। एक दो तीन चार पाँच छः सात, सर ये तो सात मेंबर की रिंग बन रही है, सर ये तो सात मेंबर की रिंग है, हम ये अटैक नहीं करवाएँगे, गलत। चलो दोबारा लिखते हैं, दोबारा सोचते हैं, सोच के देखना, यदि H यहाँ से एब्स्ट्रैक्ट हो जाता, ये वाले अल्फा से, येलो वाले अल्फा से, तो ये अटैक करता तो रिंग कितने मेंबर की बनती? चेक करो, एक दो तीन चार पाँच, सर सात और पाँच में तो सर आप सात पाँच वाली रिंग बना लो ना। तो आप यहाँ पर रिंग देखना आप कैसे बनाएँगे, आप पाँच मेंबर की रिंग बनाएँगे, नंबरिंग कर लो। वन कार्बन पे क्या है, लेट्स से वन कार्बन है, वन कार्बन पे C double bond O methyl है क्या, वन टू थ्री फोर और फाइव। फिफ्थ पोजीशन पर क्या होगा, ये बॉन्ड ऐसे माइग्रेट किया होगा, फिफ्थ पोजीशन पर ओ, ओ पर माइनस आया होगा, पानी दे दिया, पानी दे दिया, ओ माइनस को एच मिल गया, डबल बॉन्ड मिथाइल। अब मैं सवाल में कह रहा हूँ हीट भी मेंशन्ड है, अब मैं सवाल में कह रहा हूँ हीट भी मेंशन्ड है, तो बगल से एच, बगल से एच ओ एच आप वहाँ से एब्स्ट्रैक्ट करेंगे और एल्कीन बनाएँगे जहाँ से कॉन्जुगेटेड सिस्टम मिल रहा हो। पाई सिग्मा पाई का कॉन्जुगेशन है, तो आप ये वाला अटैक करवाएँगे। अब कुछ लोग कहेंगे सर ये तो बहुत कंफ्यूजिंग है, कभी आप यहाँ से कर रहे थे, कभी आप यहाँ से कर रहे थे। मैंने आपको सारी पॉसिबिलिटीज लिख कर बताई। अब एक पॉइंट ध्यान रखना, सर जुगाड़ है क्या? अरे आपको तो पता है वालिया का जुगाड़ चली जाता है। अब एक पॉइंट समझना क्या होने वाला है। ये aldehyde है, ये aldehyde है, ये कीटोन है। ज्यादा ज्यादा पार्शियल प्लस कहाँ पर है? यहाँ पर ये पार्शियल प्लस है, तो यहाँ पर ये पार्शियल प्लस है, क्योंकि मिथाइल का प्लस आई मिल रहा है। तो आप पहले वो साइड सेलेक्ट करो, select the side, select the side which has, which has more partial plus charge, तभी तो उस पर अटैक करवाएँगे। अच्छा, अब मैं समझ गया कि आपने अटैक यहीं पर ही क्यों करवाया है। आपने अटैक यहीं पर ही क्यों करवाया है, क्योंकि ये aldehyde है, ज़्यादा रिएक्टिव है, तो कीटोन वाली साइड से एच को एब्स्ट्रैक्ट करवाया और aldehyde पे अटैक करवाया। अब पता लगा मैंने ऐसा क्यों करवाया था, क्योंकि ये ज़्यादा रिएक्टिव थी। हमें कैसे पता लगेगा, इसलिए तो मैंने कहा कि आप वो साइड सेलेक्ट करेंगे जहाँ पार्शियल प्लस हो। Generally aldehydes are more reactive than ketone, तो aldehyde वाली साइड पे ही अटैक होगा। केस पता लगा ये एल्डोल के सारे केस मैंने आपके साथ डिस्कस किए। आई होप आपके ये वाले पॉइंट्स आपको क्लियर भी हो गए होंगे। एल्डोल बहुत बढ़िया से आपको बता दिया है, और भी बहुत सारी चीज़ें आपको धीरे धीरे बताते रहेंगे। और अगली naming reaction में फिर मिलते हैं। मैं बहुत सारी naming reaction पढ़ा चुका हूँ, यदि आपने अभी तक नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिए और पूरा सीरीज कंप्लीट कर लीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। This is your all time favourite Anirudh Walia. Channel को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ वीडियो शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।